अपराध क्यों इतने हो रहे हैं, क्यों हो रहा है इतना पाप, भगवान तेरी बनाई इस धरती पर क्यों हो रहे हैं इतने बुरे क्रियाकलाप। Apno Ne Apno Ko loota है, अपने कुटुंबों से नाता छूटा है। न जाने ये रिश्तों की डोर क्यों इतनी ढीली हो गई है, न जाने शिक्षा और संस्कृति क्यों इतनी मैली हो गई है। युगों युगों की बात है, ये कलयुग अपने में एक श्राप है, पूज्य पावन इस धरती पर मनुष्यों के लिए अभिशाप है। क्या करे इन कत्लों के जो सरेआम हो रहे, क्या करे इन धोखों के जो खुलेआम हो रहे। आ पड़ी यहाँ विपदा, न जाने क्या इसका तोड़ है, मनुष्य मनुष्य को ही काट रहा, पता नहीं अंधेरा कितना घनघोर है। मनुष्य तुम क्यों इतने बुरे हो रहे, चंद पैसों के लिए अपना ईमान बेच जाते हो, इस हंसती खेलती दुनिया में अपनों को आंसू दे जाते हो, बलात्कार, हत्या और न जाने कितने ही कर्म जुर्मों में अपनी इज्जत गंवाते हो और इन गलत कर्मों के पीछे अपना नाम मिट्टी में मिलाते हो। हे मनुष्य, तुझे ये हुआ क्या, तू किस मार्ग पे जा रहा? माता पिता के सिखाए गए संस्कार और गुरुओं की दी गई शिक्षा को यूं ही बुरे कर्मों में गंवा रहा। जख्म और चोट दे औरों को, छल कपट के राहों को अपना रहा, अपनों को कष्ट और पीड़ा दे रहा, अपने ही पाप कर्मों को एक नया इशारा दे रहा। दैत्य का ये रूप लेकर तूने ईश्वर को ललकारा है, उनके बनाए इस विश्व में उद्यम नया मचाया है। न जाने कितने माओ की ममता को रुलाया है, न जाने कितनों को ही तकलीफें दिलाया है। धर्म के मार्ग को छोड़कर तूने अधर्म के पथ को अपनाया है, पाप के घड़ों को ऊंचाइयों तक पहुंचाया है, अपने ही जीवन में स्वयं ही संकट डाला है। हो रहा घनघोर अंधेरा, कोई आशा की किरण जलाएगा, इस कलयुग में एक नया सवेरा लाएगा। कोई ना कोई तो होगा जो इस प्रलय को बचाएगा। त्रेता युग के राम और द्वापर युग के कृष्ण के तरह इस धरती पर पुनः ईश्वर आएगा। तो एक kavita है, इसका शीर्षक है अपने, कि तूने अपनों को छोड़ा है, दुनिया के हर मोह से अपना नाता तोड़ा है। कुछ ऐशो आराम के जीवन के चक्कर में तूने अपनों से मुख मोड़ा है। जिंदगी के हर एक तकलीफों से बचाते हैं, हर गलतियों पर एक नई राह दिखलाते हैं, गमों पे हंसना सिखाते हैं, दुनिया के हर एक धर्म का पाठ पढ़ाते हैं। तूने अपनों से मुख अलग किया, हर पुण्यों का साथ बगल किया, अपनों के दिल को तोड़ा है, तूने सत्य कर्म को छोड़ा है, हंसती खेलती इस दुनिया में अपनों से रिश्ता तोड़ा है। माना कि तुम भटक गए थे, अंधकार के पथ पर चले गए थे, जीवन के इस मोड़ पर मानो थोड़ा सा तुम सहम गए थे। चारों ओर अंधियारा था, हर वक्त का मारा मारा था, जिंदगी के इस दौर पर तेरा न कोई सहारा था। अरे पगले सुन, तेरे सामने पूरा परिवार पड़ा था, तू उसका राज दुलारा था। हर समस्या का समाधान बताते थे, बुरे दौर से निजात दिलवाते थे, तेरी तकलीफों को अपनी तकलीफ समझकर जीवन जीने की सही परिभाषा बतलाते थे। उनसे ना कभी विदा हो तू, अपनों से ना कभी जुदा हो तू, अपनों ने तुझको पाला है, हर बेबसी में तुझे संभाला है, उंगली पकड़कर चलना सिखाया, जीवन जीने का है मंत्र बताया।
तूने उनके उम्मीदों को ठेस पहुंचाया है और कुछ पल के सुख चैन के लिए अपनों का गला दबाया है। इनके बातों को ना भूल तू, दिलों से ना खेल तू, इनके ही दम पर तूने अपना रुतबा बनाया है और इनके ही कृपा और परिश्रम से तू इस असंभव मंजिल तक पहुंच पाया है। अपनों से ही रौनक है, है उन्नति और उल्लास, और इन्हीं के चरणों में बसता है अपना संपूर्ण वास। पंक्ति है, चार लाइन की पंक्ति है, जो एक पिता अपने बेटे को, जो उसका बेटा हमेशा अनएम्प्लॉयड है, फिर भी मतलब कि हमेशा गलतियां करता ही रहता है, करता ही रहता है, तो उसका बाप उसको बता रहा है कि ये जो तू अपनी बेबुनियाद बातों पर अड़ा है, अपने जिंदगी की गलतियों और उनको बार बार दोहराने की पहेलियों में पड़ा है, हर बार नशे करके तू इस घर पर लड़ा है, ये तू भूल मत बेटा, तू अभी अपने बाप के चौखट पे खड़ा है। और ये जो बैचलर लोग होते हैं उनकी ज़िंदगी पे है, बेरुख ज़िंदगी इसका शीर्षक है। तो आ, दिलों की ये आस है, ये मंजिलों की प्यास है, पता नहीं ये भंवर कहाँ फंसा है, जहाँ सिर्फ रुकावटों का साथ है। इस जीवन जीने की कशिश में न जाने हर पल कितने बाधाओं की अटकलें हैं, और इन बाधाओं को झेलकर हम इनसे संघर्ष करने में लड़े हैं। अपनी पूरी जिंदगी ठोकर खा खा कर बिताई है और इनसे सीखने के बजाय हमने हर बार एक नई गलती दोहराई है। लालच को पाने की कला में औरों को कष्ट पहुंचाया है, लालच को पाने की कला में औरों को कष्ट पहुंचाया है, हर क्षण एक नई गलतियां कर अपनों का दिल बड़ा दुखाया है। नाकामयाबी के रथ पर चढ़कर सफलता को पाने की आस लगाई है, हर वक्त हर पहर असफलता की ही कुंजी को हाथ लगाई है। अपने अंदर के अकड़ को ऊंचाइयों तक पहुंचाया है और औरों को नीचा दिखाकर अपने को ही श्रेष्ठ बताया है। न कुछ करने का ताकत है, न ही कुछ करने का बल, और ऐश्वर्य दिखावे के चक्कर में गुजर रहा है अपना आज और कल। जीवन हो गई है नष्ट, आता न कोई अब रास है, अगर ऐसे ही जिए तो ऐसी जिंदगी ही जिंदा लाश है।
बहुत बढ़िया।